हेलो स्टूडेंट्स, हमारे चैप्टर चल रहा था कौन सा, ELECTROCHEMISTRY. ठीक है, ELECTROCHEMISTRY के बाद मैं बात करूंगा किसकी, अपने जो लास्ट टॉपिक था वो टॉपिक कौन सा था, CORROSION बाकी था हमारे। बाकी पूरा चैप्टर हमने क्या कर लिया, अच्छे से स्टडी कर ली है और I think आपको अच्छे से समझ भी आ गया होगा। ठीक है, बात करता हूं अपने CORROSION टॉपिक के ऊपर। तो CORROSION के बारे में आप सब जानते हो कि कोई भी मान लो लोहे की कोई चीज है या कोई मान लो अपने पास क्या है, सिल्वर की कोई चीज है, तो उस पर क्या होता है, लोहे की चीज क्या होती है, ब्राउन कलर की लेयरिंग हो जाती है। देखो ये दिख रहा है आपको यहाँ पे ब्राउन कलर की लेयरिंग आपकी क्या होती है, इसके अंदर हो जाती है। ठीक है, ये वाली ब्राउन कलर की जो लेयरिंग दिख रही है ये क्या है, इसको ही हम क्या करते हैं, CORROSION बोलते हैं। ये तो किसमें है, आयरन के अंदर अवेलेबल है। और अगर मैं सिल्वर की बात करूंगा तो क्या हो जाएगा, ब्लैक कलर की कोटिंग होती है, मतलब काली काली पड़ने लग जाती है। और जब भी कोई चीज काली पड़ेगी, मतलब कौन सी सिल्वर चीज, सिल्वर की कोई भी चीज, तो क्या हो जाएगी, उसको ही हम CORROSION बोलते हैं। और मान लो अगर कोई कॉपर का है, ठीक है, कॉपर की अगर कोई चीज है तो कैसे हो जाएगी, ग्रीनिश कलर की हो जाएगी, मतलब ग्रीन कलर की हो जाएगी, कोटिंग हो जाएगी उसके ऊपर। ठीक है, अब इसके बारे में हम अच्छे से क्या करेंगे, स्टडी करेंगे कि CORROSION वाकई में होता क्या है। तो CORROSION देख लिया, जानते हैं हम CORROSION, इंट्रोडक्शन ऑफ CORROSION। आप सब जानते हो कि कोई भी बोल्ट वगैरह जो होते हैं, उन बोल्ट के ऊपर क्या होता है, बोल्ट के ऊपर क्या होता है, ब्राउन कलर की कोटिंग होने लग जाती है, जो कि क्या है, CORROSION को ही हम बोलते हैं। अब बात करते हैं CORROSION के बारे में। देखो, one of the most one of the most frequently occurring things that we see in daily life in CORROSION, मतलब जो भी हम क्या करते हैं अपनी डेली लाइफ में देखते हैं, वो भी उसमें से एक चीज क्या है, CORROSION भी होती है। ठीक है, हम बहुत कुछ देखते हैं, मतलब कोई गाड़ी जा रही है, सब कुछ देखते हैं, तो हम क्या करते हैं, ऐसी चीज भी हम क्या करते हैं, CORROSION भी हम बहुत सारा देखते हैं कि कहाँ कहाँ हो रहा है, कौन सी, वो हम देखते हैं। <clears throat> पुराने वाले मान लो वो क्या नाम से बिल्डिंग वगैरह है, उनमें जो लोहा है उन पे भी क्या होता है, जंग लगा रहता है, मतलब CORROSION कोरो, कोरोड रहती है वो भी। देख लीजिए आगे, you have probably seen that over time some iron object develop an orange और reddish brown deposit on top of them. Iron के ऊपर क्या होता है, ऑरेंज कलर की, रेडिश ब्राउन कलर की क्या होती है, डिपॉजिट होती है, क्या बोलते हैं हम, CORROSION बोलते हैं। आगे देखें, रस्टिंग। रस्टिंग क्या है, आयरन में अगर CORROSION होता है, किसमें, आयरन में, तो उसको हम क्या बोलते हैं, रस्टिंग बोलते हैं। ठीक है, तो rusting a type of CORROSION is the chemical process that lead to the formation of the coating. Chemical, ध्यान रखना, केमिकल प्रोसेस है, फिजिकल प्रोसेस नहीं है। क्या है, फिजिकल प्रोसेस नहीं है, केमिकल प्रोसेस। एक एग्जांपल लेता हूं दोनों में एक डिफरेंस करने के लिए। आपके घर में जो पंखा है उसके ऊपर क्या होती है, धूल मिट्टी जम जाती है। वो धूल मिट्टी जमना केमिकल प्रोसेस नहीं है, वो क्या है, फिजिकल प्रोसेस है। आप उसको झाड़ के साफ कर सकते हो। इस वाले केस में क्या होता है, जो लोहा या जो आयरन है वो क्या होता है, कॉन्टेक्ट में आके केमिकली प्रोसेस के थ्रू केस में चेंज हो जाएगा, ब्राउन कलर में या ऑरेंज, रेडिश ब्राउन में या ऑरेंज कलर में चेंज हो जाता है। मतलब उसका क्या हो रहा है, डीके हो रहा है, वो वहां से डिस्ट्रॉय होता जाएगा धीरे धीरे। ठीक है, बात करता हूं आगे।
देखो एक एग्जांपल, देखो कितनी सुंदर दिख रही है। सुंदर मतलब ऐसे स्टार्टिंग में ऐसे आई कम खरीद के लेके आते हैं तो कैसे होती है, ऐसी होती है। लेकिन जब धीरे धीरे बाद में वो पानी कॉन्टेक्ट में आ जाएगी कैसे दिखाई देगी, ऐसे ब्राउन कलर या रेड ब्राउन कलर की कोटिंग हो जाएगी, जिसको क्या बोलते हैं हम, कोरोजन बोलते हैं। ये किसका एग्जाम्पल है, रस्टिंग का एग्जाम्पल है। ठीक है, बात करता हूं आगे <clears throat> डेफिनेशन ऑफ कोरोजन। अब कोरोजन की रियलिटी में डेफिनेशन क्या होती है वो बात करते हैं हम आगे। It can be describe as a natural process, मतलब ये क्या है, नेचुरल प्रोसेस है। That happen when pure metal, कोई भी pure metal react with impurities. Impurities कौन कौन सी हो सकती है वो भी देख लीजिए। Water, air to change into unwanted substance. अब आपको चाहिए क्या ब्राउन कलर की कोटिंग? नहीं चाहिए, तो इसलिए क्या बोला, अनवांटेड सबस्टेंस बोल दिया। ठीक है, तो मतलब कोई मान लो ये आयरन है, ये आयरन जब भी एयर या वाटर के साथ क्या हो गया, कॉन्टेक्ट में आएगा, तो ये इसमें क्या हो जाएगा, एक केमिकल प्रोसेस होगी, जिस केमिकल प्रोसेस के बाद क्या हो जाएगा इसमें, ये रेड ब्राउन में या फिर क्या होगा, ऑरेंज कलर में चेंज हो जाता है। चेंज होने का मतलब ये नहीं है कि कलर चेंज कर लेगा, गिरगिट नहीं है ये, ना। ये क्या है, आपको क्या करना पड़ेगा, इसमें केमिकल प्रोसेस होगी। मान लो ये आयरन है तो टूट के क्या हो जाएगा, ब्राउन कलर की कोटिंग में चेंज हो जाएगा। इसका क्या होगा, नुकसान भी होता है, ध्यान रखना, अच्छा नहीं है कोरोजन, क्या है, बुरा है। ठीक है, आगे चलें। द मेटल गेट्स डैमेज, जो बता रहा था वो यही चीज है कि मेटल क्या होती है, डैमेज होती है। And break down as a result of this reaction which first impact the area of the metal that is that is in contact with the environment first, then spread on whole metal. माना देखो एक बार ना, माना कि ये है मेरे पास एक क्या है, लोहे की रोड पड़ी है, इतना सा तो क्या है अभी साफ सुथरा है, मतलब चमक रहा है, वो भी होता है ना चमकीला, और एक वो ब्राउन कलर की कोटिंग वाला। इधर क्या होना, रस्टिंग स्टार्ट हो गई। क्या हो गया यहाँ पे स्टार्ट, यहाँ पे हो गया रस्टिंग स्टार्ट, कोरोजन होना स्टार्ट हो गया। <clears throat> तो सबसे पहले डैमेज इतना सा पोर्शन होगा, उसके बाद धीरे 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 क्या हो जाएगा, ये पूरा का पूरा क्या होता है, पूरा का पूरा जो रोड है मेरे पास आयरन की, वो पूरी क्या होती है, रस्टिंग से गिर जाएगी, मतलब पूरे में रस्ट फैल जाएगा। ये है क्या इसका, इस पूरी लाइंस का मेन। और इसमें क्या होता है, आयरन डैमेज होता है, वो लोहा क्या होता है, कमजोर होता जाता है धीरे धीरे। बात करते हैं आगे। <clears throat> Since corrosion usually include redox reaction, इसमें ध्यान रखना है। अब देखो ये मेन चीज आ गई, रेडॉक्स रिएक्शन होती है। रेडॉक्स मतलब क्या होता है, इसमें ऑक्सीडेशन भी होगा <clears throat> और इसमें क्या होगा, साथ में रिडक्शन भी होगा। अगर किसी चीज, किसी भी कोई केमिकल रिएक्शन है उसमें ऑक्सीडेशन और रिडक्शन दोनों होते हैं तो उसको क्या बोलते हैं हम, रेडॉक्स रिएक्शन बोलते हैं। Between the metal and certain atmospheric agent, इसको मैं रफ करता हूं थोड़ा सा ताकि आपको अच्छे से दिख जाए एक बार, उसके बारे में बात कर लेंगे आगे ना, देख लो।
Atmospheric agent like water, oxygen, sulphur dioxide etcetera. मतलब पहले तो मेटल रिएक्शन करेगी, किस साथ रिएक्शन करेगी, इनके सबके साथ। Corrosion can be categorized as an electrochemical process. Electrochemical process मतलब नाम से पूरा चैप्टर ही वही पढ़ लिया, अब भी पूछ रहे हो मेरे से कि इलेक्ट्रोकेमिकल होता है क्या है, तो फिर तो मतलब ही नहीं। दोबारा पूरा इस चैप्टर अच्छे से पढ़ें ताकि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो। और जो आप हम सोच रहे हैं ट्वेल्थ की क्लास के अंदर या फिर हम नीट के बारे में बात कर रहे हैं, जो बैच हमारा चल रहा है, तो उसमें हमें सफलता मिल जाए। ठीक है, बात करते हैं आगे। इलेक्ट्रोकेमिकल प्रोसेस है। अब देखो क्या है, what all metal get corrode, क्या सारी की सारी मेटलें क्या होती है, क्या होता है, कोरोजन, कोरोजन दिखाती है वो सब, क्या पता, चेक कर लेते हैं एक बार क्या बोल रहा है, देखिए देख लो। Iron, zinc and other metal that are higher on the reactivity scale decay very quickly. मतलब क्या है, आपने सबसे पहले जब चैप्टर पढ़ा था तो उसमें एक रिएक्टिविटी सीरीज पढ़ी थी, ठीक है। तो सबसे पहले ऊपर क्या आता है, लिथियम आते हैं साहब, ऊपर लिथियम जी आते हैं, तो यहां से हमें नीचे चलना है, तो ऊपर वाले जो एलिमेंट्स हैं वो क्या होता है, मोर रिएक्टिव होते हैं, ठीक है, और नीचे वाले क्या होते हैं, लेस रिएक्टिव होते हैं, ठीक है। मोर रिएक्टिव, लेस रिएक्टिव, अगर कोई मेटल मोर रिएक्टिव है तो वो कोरोड दिखाएगी, और जो लेस रिएक्टिव है वो कोरोजन नहीं दिखाती है, दिखाएगी तो कम मात्रा में दिखाएगी, ठीक है। आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा आई थिंक। दूसरा आगे चलते हैं। अब नीचे कौन कौन सी आएगी, जैसे गोल्ड है, प्लेटिनम है, पैलेडियम है, ये मेटल क्या करती है, लोअर रिएक्टिविटी स्केल में शो नीचे आती है, इसलिए क्या होती है, कोरोजन शो नहीं करती है। आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। आगे चलते हैं। The oxidation of metals during corrosion give the explanation. The probability of the reactivity series to become oxidized as we go down is extremely low. Oxidation potential are extremely low. मतलब कहने की बात यह है कि ऊपर वाली जो एलिमेंट आएंगे उसके ऑक्सीडेशन स्टेट भी क्या होती है, उस पर डिपेंड करती है। कैसे करेगी देख लो कि the probability of the reactivity series to become oxidize, मतलब ऊपर वाली ऑक्सीडाइज जल्दी हो जाएगी, नीचे वाली ऑक्सीडाइज कम धीरे धीरे होगी। जब वो ऑक्सीडाइज अगर जल्दी हो जाएगी तो मतलब हम डेफिनेशन यही पढ़े थे क्या कि एयर और वाटर के साथ क्या करेगा, कॉन्टेक्ट करके ब्राउन कलर की कोटिंग में चेंज हो जाता है। तो ऑक्सीडेशन का मतलब क्या होता है, एडिशन ऑफ ऑक्सीजन। तो जब एडिशन ऑफ ऑक्सीजन होगा, ऑक्सीडेशन मतलब वो है, ये ऑक्सीडेशन वो वाला नहीं है कि प्लस टू प्लस थ्री, ये कौन सा है, ऑक्सीडेशन मतलब ऑक्सीजन का एडिशन ऑफ ऑक्सीजन आ गया, ठीक है। तो ऊपर वाली एलिमेंट जल्दी से क्या होती है, ऑक्सीडेशन, ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन कर लेती है, इसलिए क्या होता है, क्या करती है, कोरोजन दिखाती है, जबकि नीचे वाली नहीं दिखाएगी। बात करते हैं आगे।
Although having reactive aluminium does, doesn't corrode like other metal. अब देखो एल्यूमिनियम ऊपर आती है लेकिन फिर भी कोरोजन नहीं दिखाती। क्यों नहीं दिखाती? कारण यह है कि इसके ऊपर एक क्या होती है, एक एक्स्ट्रा लेयर होती है किसकी, ऑक्साइड की, जिसकी वजह से क्या होता है, इसका कोरोजन नहीं होता है। <coughs> कॉन्सेप्ट आपको समझ आएगा, आ गया होगा कि रिएक्टिविटी सीरीज में जो ऊपर आएगी वो क्या होगा, कोरोजन दिखाएगी, जो नीचे आएगी वो कोरोजन नहीं दिखाएगी। एल्यूमिनियम एक एक्सेप्शन है जो क्या करेगा, क्यों नहीं दिखाता, क्योंकि इसमें क्या होता है, एक एक्स्ट्रा ऑक्साइड लेयर जम जाती है, जिस वजह से इसका कोरोजन, इस पर कोरोजन नहीं होता। ठीक है, बात करते हैं, आगे चलते हैं अपने टॉपिक के ऊपर। फैक्टर्स अफेक्टिंग ऑफ कोरोजन, मतलब किस किस पे डिपेंड करेगा कोरोजन। बात करते हैं लोग। पहला, metal being expose to air that content gas like, मतलब इन गैसों के साथ अगर कांटेक्ट होगा तो कोरोजन होगा। दूसरा, metal expose to moisture, moisture के साथ कांटेक्ट में आएगा तो भी क्या होगा, कोरोजन होगा। विच स्पीड अप कोरोजन, अगर मॉइस्चर के साथ, मतलब एक तो बाल्टी में पटक के छोड़ दिया लोहे को और एक में धीरे धीरे पानी लग रहा है, तो धीरे धीरे में लगेगा तो क्या होगा, कोरोजन भी धीरे धीरे होगा, और जहां पानी ज्यादा है तो वहां ज्यादा होगा। ठीक, बात करते हैं the presence of pollutant such as NaCl। मान लो अब आप सोचो कि नहीं मैं तो कोरोजन करके ही दिखाऊंगा, तो क्या करेगा वो, क्या करोगे, एक बाल्टी में एक रोड लग, रोड रख देना, उसमें क्या करना, नमक का पानी डाल देना NaCl घोल के, तो जल्दी कोरोजन हो जाएगा। ठीक, आगे टेम्परेचर भी डिपेंड करता है, कैसे, corrosion becomes faster by rising temperature. अगर टेम्परेचर बढ़ेगा तो कोरोजन जल्दी हो जाएगा, जल्दी होगा, क्योंकि जहां पानी होगा वहां सूखेगा, सूखेगा तो मॉइस्चर बनेगा, मॉइस्चर बनेगा तो क्या होगा, जल्दी कोरोजन होगा आपका। ठीक, आगे the initial oxide layer nature, कैसे देखो, some oxide such as Al2O3 form an insoluble barrier that can stop after the corrosion. Some like rust are simple to break down and expose the rest of the metal. कुछ तो क्या करती है, कुछ ऑक्साइड की लेयर तो क्या करती है, जिसमें मैंने बताया था अभी एल्यूमिनियम रस्टिंग नहीं दिखाता, क्यों, क्योंकि क्या करता है उसको प्रोटेक्टिंग का काम करती है, बैरियर के रूप में काम आता है कोरोजन के लिए। जबकि लोहे के केस में क्या होता है, उल्टा होता है, उल्ट, उसमें क्या होता है, जल्दी से स्पीड से क्या होता है वो ब्रेकडाउन, मतलब पूरा का पूरा आयरन ही क्या होता है डिस्ट्रॉय होने लग जाता है और क्या होता है पूरा टूट जाता है। ठीक, आगे the presence of acid in the air, अगर मान के चलो एसिड ही प्रेजेंट है तो एसिड तो क्या करेगा, जल्दी डिस्ट्रॉय करेगा, आपके ऊपर ही गिरेगा तो क्या होगा, आपके हाथ तो हाथ पैर जल जाएंगे, जब आपके हाथ पैर जल जाएंगे तो उस लोहे का क्या होगा जिसपे एसिड डाल दिया, तो उसका भी क्या होगा, कोरोजन जल्दी होता है। ठीक है, तो ये थे आपके क्या फैक्टर्स अफेक्टिंग ऑफ कोरोजन। बात करते हैं नेक्स्ट, आगे चलते हैं अब टाइप्स ऑफ कोरोजन। <clears throat> अब आप सोचो भाई कोरोजन कौन कौन से टाइप का होता है। आप अब सोच रहे होंगे कि यार मैंने ही बता दिया सबसे पहले कौन सा होता है, सिल्वर में भी होता है। वो तो सिल्वर नहीं, वो एग्जाम्पल्स हैं। वो क्या है, सिल्वर क्या है, एग्जाम, एग्जाम्पल है, टाइप नहीं।
तो टाइप कौन से होता है देखो, पहला एटमॉस्फेरिक कोरोजन, मतलब एटमॉस्फेयर कोरोजन मतलब एटमॉस्फेयर में उपस्थित कोई भी मॉइस्चर या वाटर के द्वारा किसी लोहे में जंग लगना या कोरोजन लगना क्या कहलाता है, एटमॉस्फेरिक कोरोजन कहलाता है। देखो समझो क्या है वेट कोरोजन, इसको वेट कोरोजन भी बोलते हैं। That occur in the atmosphere is brought on the by electrolytes. The atmosphere is atmosphere moisture rains and etc. वही चीज मैंने बताई जो ही है। एग्जांपल देखो आप तो, जैसे कि आपने देखो मान लो कोई ब्रिज है, ब्रिज, उस ब्रिज पे क्या है, पानी गिर रहा है, बारिश में भीग गया तो उस पर जंग लगता है, उसको बोलते हैं एटमॉस्फेरिक कोरोजन बोलते हैं। ठीक है, बात में आ गया आपको। दूसरा कौन सा है, <clears throat> इरोजन कोरोजन। आपको समझ आया इरोजन कोरोजन क्या होता है? वो देखो ये चीज है, ये देखो ये डायग्राम दिख रहा है आप सबको, ये किसका एग्जांपल है, इरोजन कोरोजन का। देखो कैसे है, erosion due to relative mobility between metal surface and corrosive corrosive fluids, corrosion is generated through mechanical abrasion. मान के चलो आपने कभी गाड़ी चलाई है, बाइक वगैरह स्कूटी वगैरह, तो उसके इंजन जो होता है ना, इंजन, उसके अंदर जो फ्लूइड फ्लूइड वगैरह भरते हैं, तो ऐसी चीजों के अंदर जहां हम क्या करते हैं फ्लूइड भरते हैं, मतलब मेटल सरफेस हो और कोरोसिव फ्लूइड्स भरते हैं, तो उनके अंदर जो जंग लगेगा ना, एक कोरोजन होगा, उसको बोलते हैं हम क्या, इरोजन कोरोजन बोलते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं सिलेक्टिव कोरोजन। नाम से ध्यान रखना, सिलेक्टिव स्पेसिफिक जगह होगा। क्या है, when the corrosive environment de alloy. मान लो कोई मैंने दो चीज मिलके क्या बनाया, एक एलोय बना दिया, जैसे मान के चलो एग्जांपल है, ठीक है, ये क्या है, मान लो क्या लिखा हुआ देखो, कॉपर और निकल का, ये कॉपर का है मान लो, ये किसका है, निकल का है, एक कॉपर का है एक निकल का है। अगर कॉपर वाला और निकल वाला दोनों क्या करेंगे, इनमें कोरोजन हो जाए, वापस दोनों मिलके क्या होगा, कॉपर अलग हो जाए निकल अलग हो जाए, उसको बोलते हैं हम सिलेक्टिव कोरोजन बोलते हैं। ठीक है, बात चलते हैं आगे। अगला कौन सा है, यूनिफॉर्म कोरोजन, जो हमेशा एक समान रहे। देखो कैसे, in this type of corrosion a layer of uniform rust form on the metal surface and cover the entire metal uniform, मतलब सरफेस एरिया। जैसे कि मान के चलो बताया था मैंने, जो ये एक रोड है, इस रोड पे मान लो स्टार्ट हुआ यहाँ पे रस्टिंग और पूरे पे वो फैल जाए, पूरे पे एक समान बन जाए, तो वो किसका एग्जाम्पल हो गया, यूनिफॉर्म कोरोजन का एग्जाम्पल होता है। ठीक है, बात करते हैं आगे चलो। <clears throat> एग्जाम्पल देखो, देखो ये वाला दिख रहा है आपको, एक लोहे की क्या है सरफेस है, उसमें पूरे पे क्या होगा, कोरोजन फैल गया। अगला है पिटिंग कोरोजन। पिटिंग मतलब नाम समझो आप, pitting corrosion happen when the metal protective oxide layer become damage. किसी आयरन के ऊपर क्या होता है, अगर प्रोटेक्टिंग लेयर ही डैमेज हो जाए तो उसके बाद जो कोरोजन लगता है वो कौन सा होता है, पिटिंग कोरोजन होता है। एग्जाम्पल जैसे कि स्ट्रक्चरल डिफेक्ट, उसमें क्या होता है, स्ट्रक्चरल डिफेक्ट भी आता है, मतलब पूरा टूट भी जाता है। कैसे, स्टील में, एल्यूमिनियम में, निकल एलोय में। एल्यूमिनियम में क्या बताया था अभी, देखो ध्यान रखने की बात क्या थी कि एल्यूमिनियम में ऑक्साइड की लेयर उसकी क्या करती है, प्रोटेक्ट करती है कोरोजन से। अगर वो लेयर टूट जाए उसके बाद जो डैमेज होगा वो कौन सा होगा, कौन सा होगा, पिटिंग कोरोजन होता है। एग्जाम्पल देखो, डायग्राम देखो इधर, जैसे ये लोहा था, इसमें देखो ऐसे डिजाइन सी बन रही है, तो डिजाइन, ये डिजाइन नहीं है, ये क्या है, इसमें कोरोजन हुआ। कोरोजन कौन सा हुआ, पिटिंग टाइप का कोरोजन हुआ। अगला देखो फ्रेटिंग कोरोजन। फ्रेटिंग मतलब डायग्राम ज्यादा समझ आएगा पहले। फ्रेटिंग मतलब जैसे कि मान लो ये बोल्ट है मेरे पास, इस बोल्ट में प्रेशर लगाऊंगा, क्या करूंगा, <clears throat> slip. अब मान लो ये बोल्ट स्लिप होगा या वाइब्रेट होगा तो इसके आसपास की जगह क्या हो गई है, डैमेज होना स्टार्ट कर देती है। और जब डैमेज होना स्टार्ट हो जाएगी तो कौन सा टाइप का एक कोरोजन हो गया, फ्रेटिंग कोरोजन हम इसको बोलते हैं। ठीक है, बात समझ आ गई होगी I think आपको। नेक्स्ट चलते हैं आगे, स्ट्रेस कोरोजन। दिमाग वाला स्ट्रेस नहीं, जोरदार प्रेस करने से जो स्ट्रेस होगा ना उसको बोलते हैं स्ट्रेस कोरोजन। देखो कैसे, इसमें क्या लिखा हुआ है, <clears throat> mechanical stress and corrosive environment. एक तो ऐसा भी नहीं कि भाई स्ट्रेस से सारा काम होता हो, उसमें क्या होगा, एनवायरनमेंट भी कैसा होना चाहिए, कोरोसिव, मतलब मॉइस्चर होना चाहिए, एसिड होना चाहिए वगैरह, ये भी सब कुछ होंगे ना, उसके बाद सब कुछ होगा। देखो मान लो ये है, <clears throat> ये क्या है, मान लो एक लोहे की पटरी है, घर लाके उसको रख दिए हम, या मान लो कोई दूसरी जगह हमने क्या कर दिया, लोहे की कोई चीज रख दी, उसमें हम प्रेशर कर रहे हैं ज्यादा वाला, अच्छा वाला प्रेशर लगा दिया, तो जब उस पर ज्यादा प्रेशर लगाएंगे ना तो क्या होगा, उसमें वो टूटने लग जाती है, ब्रेकडाउन होना स्टार्ट हो जाती है ऐसे। और साथ में क्या होगा, ब्राउन कलर की भी हो जाती है। ब्राउन कलर किसको रिप्रेजेंट करेगा, कोरोजन को, और ये प्रेस किसको, स्ट्रेस को, तो स्ट्रेस कोरोजन बोल दिया इसको हमने। ठीक है, ये भी क्या है, एक टाइप का कोरोजन है। आगे आगे चलते हैं, <clears throat> इंटरग्रेनुलर कोरोजन। कोरोजन कैसे होता है, मान लो कोई लोहा है, उसमें हम क्या करते हैं, वेल्डिंग करते हैं, वेल्डिंग। तो जब से वेल्डिंग करेंगे ना तो उस पर क्या होता है, कुछ ग्रेनुल्स ऐसे ऐसे जम जाते हैं, ऐसे ना, ऐसे देखो डायग्राम देखो ये वाले। तो हम इसमें क्या करते हैं, कभी वेल्डिंग करते हैं तो उसमें क्या टच करके ऐसे घुमाते हैं, टच करके, तो वो भी क्या है, उससे उसकी वजह से भी क्या होता है, कोरोजन होता है, उसको बोलते हैं हम इंटरग्रेनुलर कोरोजन बोलते हैं। कैसे देखो, it occur when the there there is a clear distinction between grain border and grains in term of their reactivity to contaminants. Same condition वही है कि ये जो होता है वो किसकी वजह से होता है, पुअर वेल्ड क्वालिटी की वजह से होता है। ठीक है, तो ये क्या है आपके इंटरग्रेनुलर कोरोजन होता है। कोरोजन फेटिक, ध्यान रखने की बात है, क्या होता है डायग्राम समझेंगे। कभी कभी क्या होता है, मान लो ये पूरा का पूरा क्या था, एक क्या था ये पूरा का पूरा आपके पास सिस्टम था, क्या था पूरा पूरा आपके पास एक सिस्टम था, उसमें क्या हो गया, मतलब ये क्या है, पिलर था। अब इसमें कोरोजन लगा ये टूट गया, तो ऐसे टूटने को क्या बोलते हैं हम, कोरोजन फेटिक बोलते हैं। I think आपको समझ आ गया वो बात कि कोरोजन फेटिक क्या होता है। बात करता हूं आगे, corrosion of copper. Corrosion of copper क्या होता है, अब एग्जांपल की बात करूंगा कि कोरोजन ऑफ कॉपर क्या होता है। तो देखो, when copper metal is exposed to the environment, मतलब मान लो ऑक्सीजन के साथ कॉपर रिएक्शन रिएक्शन करेगा, then the oxygen present in the air combined with it to produce copper first oxide which is coloured red. मतलब मान लो सबसे पहले क्या है मेरे पास, <clears throat> कॉपर है, ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करेगा तो क्या बनाएगा, Cu2O बनाएगा। Cu जो हमने जो Cu2 Cu2O बोला ना, वो क्या होता है, पहले ये ब्लैक था, when formed कैसे हो जाएगा, ये रेड कलर का हो जाता है। ध्यान रखने की बात है, Cu2 कैसा होता है, रेड कलर का हो जाता है। अब बात करता हूं, मान लो अब जैसे ये Cu2 आगे ऑक्सीजन के वापस वापस रिएक्शन करेगा ना, तो क्या बनाएगा, ये CuO बनाएगा। क्या बनाएगा, CuO। तो Cu क्या होता है, this CuO combined with atmospheric components जैसे कि CO2, SO2 and H2O to produce the blue minerals. कुछ मिनरल्स होते हैं जैसे मेलेकाइट होता है और ब्रोंकेटाइट होता है ना, विच आर बोथ ग्रीन. ये दोनों कैसे ग्रीन कलर के होते हैं। मतलब सबसे पहले कॉपर कैसा था, सिंपल लैंग्वेज में बात करता हूं, सिंपल लैंग्वेज में कॉपर कैसा था, मान लो वो चमकीला था, तो सबसे पहले रिएक्शन करेगा तो क्या कैसे चेंज हो जाएगा वो, सबसे पहले रेड में चेंज हो जाएगा। रेड में चेंज होने के बाद किसमें चेंज होगा, वो ग्रीन कलर की कोटिंग आ जाती है उसके ऊपर। तो ग्रीन कलर की कोटिंग ही क्या है, कोरोजन ऑफ कॉपर है, ठीक है, which are both green. This explain why copper appear to turn bluish green. हमें कैसे दिखाई देता है, ब्लू ग्रीन कलर का हमें क्या आता है, कोरोजन दिखाई देता है किसमें, कॉपर के अंदर, ठीक है। आगे एग्जांपल क्या आता है, द स्टेच्यू ऑफ लिबर्टी, नाम जरूर सुना होगा, खड़ी हुई मूर्ति, ठीक है। तो क्या होता है, colouring which result from from the copper plating on the it turning blue green is a good example of this. तो देखो एग्जांपल में देखो ये और ये मैंने लगा दिया ना, क्या है देखो, मान लो ये पहले ऐसी थी चमकीली चमकीली, लेकिन ये क्या करेगी, वाटर के साथ और मॉइस्चर के साथ रिएक्शन करेगी तो कैसे बनाई दिखाई देगी हमें, ग्रीन कलर की दिखाई देती है। तो ये एग्जांपल देखो स्टेच्यू ऑफ लिबर्टी तक ले आया मैं आपके लिए, तो ये क्या है आपके लिए, कोरोजन ऑफ कॉपर को रिप्रेजेंट करता है। बात करता हूं आगे, नेक्स्ट चलता है अपना कौन सा, सिल्वर कोरोजन। सिंपल सी बात है, छोटा सा टॉपिक है, बड़ी बात नहीं करते हैं। Silver combine with sulphur and sulphur compounds in the air to produce the dark substance known as silver sulphide. एक रिएक्शन देख लेते हैं आगे, देखो एक, एक समझते हैं ना, देखो मान लो सिल्वर है, ये क्या करेगा, H2S के साथ रिएक्शन करेगा और ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करेगा, क्योंकि आपको पहले बताया है कि metal react with moisture and water then change into या convert into क्या another unwanted substance by the chemical process. तो केमिकल प्रोसेस तो होगी, किसमें, ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करेगा, H2 के साथ रिएक्शन करेगा तो क्या बनाएगा, Ag2S बना लेता है। और ये क्या होता है, ये कैसा कलर का होता है, ये ब्लैक कलर का दिखाई देता है। तो आपको पता होगा कोई भी हम चांदी की चीज या सिल्वर की चीज पहनते हैं तो क्या होती है, थोड़े दिनों बाद काली पड़ जाती है। काली क्यों पड़ेगी, क्योंकि वो को उसमें कोरोजन हो गया, उसको साफ करें वापस घिस के पहन, नया करके पहने, है ना। तो इसमें क्या होगा, एग्जाम्पल देखो, अरे वाह, देखो देखो डायग्राम, हाँ ये नया चमकीला हुआ क्या है, एक सिक्का है मेरे पास, कोइन है। कुछ, कुछ दिनों बाद कैसे दिखाई देता है, एक ब्लैक कलर की कोटिंग आ जाती है इसके ऊपर। क्यों कोटिंग क्यों आई, क्योंकि इस पे क्या हो गया, कोरोजन हो गया। देखो आराम से कंपेरिजन आप, आपको आई थिंक अच्छे समझ आ गया होगा कि मैंने कोटिंग किस हिसाब से बताई है ना। रिएक्शन आपको याद करनी है, इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, ठीक है। बात करते हैं नेक्स्ट पे आगे चलते हैं, आयरन कोरोजन, इसको हम क्या बोलते हैं, रस्टिंग बोलते हैं। तो एक क्वेश्चन तो यही हो गया कि रस्टिंग क्या होता है, आयरन में जो कोरोजन होता है उसको क्या हम क्या बोलते हैं, रस्टिंग बोलते हैं, ठीक है। बात करते हैं आगे, the most prevalent example in is rusting of iron, मतलब सबसे साधारण या आम तौर पर जो हम बात करते हैं, किसकी बात करते हैं, रस्टिंग की, रस्टिंग की बात करते हैं, किसमें, आयरन में कोरोजन ही बात कर, पढ़ते हैं। Which occur when it come into contact with air, मतलब सेम कंडीशन वो चलता है, इलेक्ट्रोकेमिकल सेल रिएक्शन होती है इसके अंदर जनरली। <clears throat> ये एक रिएक्शन दिख रही होगी आप सबको, ठीक है। ये कोई आयरन की रोड थी, ठीक, आयरन की रोड थी, यहां से क्या हो गया, ये वाटर यहां भर गया, मतलब पानी है। यहां पे जो आयरन था वो क्या करा, पानी के साथ में कांटेक्ट में आया और टूट के क्या बना दिया, रस्ट, क्या हो गया, ब्राउन कलर की कोटिंग बनाता है, जिसको हम बोलते हैं रस्टिंग बोलते हैं। पास में गया आई थिंक। अब इसमें क्या लिखा है, इलेक्ट्रोकेमिकल सेल रिएक्शन होती है। तो इसमें क्या होता है, देखो ध्यान रखने की बात है, ये वाली साइड क्या होती है, इसकी कैथोडिक साइड बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं हम, एनोडिक साइड बोलते हैं। एक ओनली एक डायग्राम में हमें क्या देखना है, समझना है कि कैथोड और एनोड दो होते हैं इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज के अंदर, उसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं। देखो क्या लिखा हुआ है, this is referred to as the anode position. Anode position क्या है, देखो ये लिखा हुआ है यहाँ पे, anode position, since metal iron loses electron and become Fe plus two in the location, मतलब जहां यहां जो लिखा हुआ है ना ये वाली रिएक्शन, सेम कंडीशन, आयरन था मतलब प्योर आयरन था, वाटर के साथ कांटेक्ट होगा तो क्या होगा, यहां से लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन करेगा, तो मतलब दो इलेक्ट्रॉन इसने लॉस कर दिए, कितना बच गया, Fe plus two aqueous medium के अंदर, ठीक है। तो ये कैसे बिहेव करेगा, एज ए एनोड बिहेव करता है। ध्यान रखने की बात है, एनोड क्या होता है, जहां भी ऑक्सीडेशन होगा वो क्या हो गया, एनोड होता है जनरल कंडीशन के अंदर। आगे देखो, the lost electron will travel. अब ये इलेक्ट्रॉन मान लो यहां से इसने रिएक्शन करी होगी, ये इलेक्ट्रॉन यहां से मूव करता हुआ कहां जाएगा, opposite side and interact with H plus ion. और यहां पे आने के बाद क्या करेगा, ये जो H प्लस आयन यहां थे, वाटर जो वाटर भी टूटेगा ना, अभी वाटर किसमें टूटेगा, <clears throat> सॉरी OH माइनस और H प्लस के अंदर। तो ये जो H प्लस आयन है वो क्या करेंगे, इसको इलेक्ट्रॉन को गेन कर लेंगे। H plus ions are emitted by atmospheric H2CO3, मतलब वाटर और H2CO3 से ही क्या होंगे, निकले हुए हैं ना, which might to be thought as the cathode position. इसको हम क्या बोलते हैं, कैथोडिक पोजीशन हम बोलते हैं, ठीक है। रिएक्शन की बात बाद में करूंगा। कुल मिला के हमने क्या पढ़ा, प्रोसेस पढ़ी। प्रोसेस के अंदर स्टार्ट क्या किया हमने कि आयरन कोरोजन क्या होता है। सबसे पहले क्या होता है, एक आयरन है, जैसे ही वाटर के साथ कॉन्टेक्ट होगा तो क्या होगा, यहाँ पे आयरन टूटना स्टार्ट होगा। Fe किसमें कन्वर्ट होगा, Fe प्लस टू में दो इलेक्ट्रॉन बाहर रिलीज करेगा। वो इलेक्ट्रॉन यहां से मान लो मूव करता हुआ कहां चले जाएगा, यहां पे आ जाएगा। ये कौन सा है, इसका कैथोडिक पोजीशन है, जहां पे क्या करेगा, ये इलेक्ट्रॉन H प्लस के साथ कॉन्टेक्ट करेगा और क्या बनाएगा, कंपाउंड का फॉर्मेशन कर लेता है, ठीक है। बात करता हूं आगे। <clears throat> देखो एक मैकेनिज्म दी हुई पूरी। ये जो H2 मैंने बताया लास्ट वाला, H2 और H2, H2CO3 से H प्लस मिला हमें, तो देखो ये H2 है, ये H2CO3 है, तो H प्लस OH माइनस ये किसमें टूटेगा, 2H प्लस और CO3 माइनस टू के अंदर टूटेगा। <clears throat> बात सुनने, अब एनोड में क्या होगा, मैंने अभी बताया दिया क्या होता है, दो Fe के आयन टूटेंगे किसमें, टू Fe प्लस टू में, मतलब, मतलब एक से दो इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेंगे, दो से कितने इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेंगे, चार इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेंगे। इसका इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कितना होता है, माइनस के zero point four four volt होता है। ध्यान रखने की बात, याद करना है, आपको पता है कि हम सेल का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कैसे निकालते हैं, सब कुछ आपको पता है ना, ठीक है। आगे चलते हैं। दूसरा क्या है, कैथोड रिएक्शन। कैथोड में क्या होगा, ऑक्सीजन <clears throat> फोर एच प्लस और फोर इलेक्ट्रॉन जो यहां से रिलीज हुए वो यहां पहुंच के क्या करेंगे, रिएक्शन करेंगे, ठीक है। तो क्या होगा यहां पे इस रिएक्शन के अंदर टू एच टू ओ लिक्विड में चेंज हो जाएगा, वाटर बन जाएगा वापस। और इसका इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कितना दिया हुआ है, वन पॉइंट टू थ्री दिया हुआ है, ठीक है। ये ऊपर वाली एनोड की रिएक्शन थी, नीचे वाले किसकी रिएक्शन होगी, कैथोड की रिएक्शन होगी, याद करना है आपको, ध्यान रखना। अब बात करता हूं, एक चीज समझने की बात यह है <clears throat> कि टोटल रिएक्शन की जब मैं बात करूंगा, टोटल रिएक्शन की जब मैं बात करूंगा तो क्या निकालना पड़ेगा मैं, देखो यहां पे ई नोट सेल निकाला हुआ है, तो ई नोट सेल कैसे निकालते हैं हम, E naught cathode minus E naught anode होता है। हमेशा किसमें लिखना है, हमने रिडक्शन पोटेंशियल में लिखते हैं, तो क्या हो जाएगा इसका ई नोट कैथोड कितना है 1.23, ठीक है, माइनस देखो कितना है, ये रिडक्शन दिया है Fe प्लस टू से Fe में, तो कितना हो गया minus minus zero point four four. तो जब इसको सोल्व करूंगा तो कितना आ गया 1.23 प्लस 0.44, आंसर कितना आ गया 1.6 वोल्ट, 67 वोल्ट आ गया, जो कि क्या है ओवरऑल रिएक्शन का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल गिवन है हमें। <clears throat> आगे बात करते हैं, देखो टू एफ ई यहां से लिख लिया मैंने, ओ टू यहां से लिख दिया, फोर एच प्लस यहां लिख दिया। इलेक्ट्रॉन हम लिखते ही नहीं है क्योंकि वो क्रॉस कर देते हैं एक दूसरे को। Two F E plus two, two H two और ये क्या है, इलेक्ट्रॉन पोटेंशियल हमने लिख दिया। अब क्या होगा, देखो जी, two F E two plus F E plus two बनाना, वो क्या होगा, the F E plus two ion formed at the anode react with oxygen. अभी क्या करेगा, क्या करेगा, ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करेगा in the atmosphere, thereby getting oxidise to Fe plus three. मतलब ये Fe plus two Fe plus three में क्या होगा, कन्वर्ट होगा, ऑक्सीडेशन, कन्वर्ट होने क्या बोलते हैं, ऑक्सीडेशन बोलते हैं, ध्यान रखना ना। एंड फॉर्मिंग Fe2O3 का निर्माण करेगा, which come out in the hydrated form as Fe2O3.XH2O। मतलब ये Fe plus two था, ये क्या होगा, थ्री मोल O2 के साथ रिएक्शन करेगा, क्या बनाएगा, टू Fe2O3 बना लेगा। और ये जो टू Fe2O3 जो है, ये क्या करेंगे, इसके अंदर हाइड्रेटेड फॉर्म में होता है, मतलब इसके अंदर वाटर भी इंक्लूडेड होता है, किसमें, सॉलिड फॉर्म के अंदर। इसको बोलते हैं हम Fe2O3, जो कि डॉट एक्स एच टू ओ। यही क्या है हमारे पास रस्ट अवेलेबल होता है, मतलब इसको हम रस्ट बोलते हैं, ठीक है। ये प्रोसेस थी, एनोड पे रिएक्शन, कैथोड पे रिएक्शन, टोटल रिएक्शन, उसके बाद Fe plus two reaction with किसके साथ, three mole O two, Fe two O three का फॉर्मेशन करेगा, और Fe2O3 में वाटर आएगा, क्या बनाएगा, रस्ट बनाएगा, ठीक है। अब बात करें लास्ट लास्ट आ गया अपना क्या है, प्रिवेंशन ऑफ कोरोजन। प्रिवेंशन मतलब क्या है, पहला जो टॉपिक दिया हुआ क्या है, इलेक्ट्रोप्लेटिंग। इलेक्ट्रोप्लेटिंग क्या होता है, सिंपल सी बात है, the process of coating a metal with an thin layer of another metal by electrolysis to improve the metal corrosion resistance. मान लो ये मेरे पास क्या है, <clears throat> दो है, एक तो ये इलेक्ट्रोड है, एक इलेक्ट्रोड ये है। इन दोनों को मैंने एक जग में डाल दिया, या मतलब एक बाल्टी में डाल दिया। उस बाल्टी में डालने के बाद क्या कर दी मैंने, इलेक्ट्रिसिटी पास कर दी। तो मान लो ये इसका जो कुछ मान लो कॉपर का है, ये ये कॉपर यहां से पिघल के क्या होता है, इसमें जमना स्टार्ट होता है, इसको बोलते हैं इलेक्ट्रोप्लेटिंग। I think पूरी बात समझ में आ गई होगी। <clears throat> गैल्वेनाइजेशन क्या होता है, the process of depositing a protective layer of layer of zinc on steel और आयरन। ये आयरन का है या ये आयरन का है या स्टील का है, इसके ऊपर जिंक की कोटिंग कर देना क्या कहलाता है, गैल्वेनाइजेशन कहलाता है। एनोडाइजेशन क्या कहलाता है, it is a electrochemical process that convert the metal surface into a decorative, durable, corrosion resistant and anodic oxide finish. <clears throat> मान के चलो ये है, ध्यान रखना कौन सा है, एनोडाइजिंग, एनोडाइजेशन। इस पे क्या कर दी मैंने, चमकीला और कोटे और क्या कर दी पेंट, मतलब इन चीजों की क्या कर दिया, ऐसा कोई प्रोसेस के थ्रू मैंने क्या किया, इसके कोई प्लेट मतलब एक एक्स्ट्रा क्या कर दी, मेटल सरफेस इस पे ऐड कर दी, जो क्या करेगा उसको बचाएगा, किस किस से बचाएगा, डेकोरेटिव चमकीली होगी, ड्यूरेबल भी होगी और कोरोजन रेजिस्टेंट भी होती है। वो कौन सा होता है, एनोडाइजेशन होता है ना। पेसिवेशन क्या होता है, the chemical treatment of the stainless steel with the mild oxidant such as nitric acid solution for the purpose of the removal of free iron और अदर फॉरेन मैटर। मतलब ये क्या है, मेरे पास स्टेनलेस स्टील है, उस स्टेनलेस स्टील के अंदर क्या किया, मैंने नाइट्रिक एसिड सॉल्यूशन लिया, उससे क्या करते हैं, इसको साफ किया। साफ किसका, किसके, किसको हटाने लिया, एक तो फ्री आयरन जो बाहर निकला हुआ आयरन है, खराब आयरन है, और अदर कोई फॉरेन मटेरियल, उसको बोलते हैं पैसिवेशन बोलते हैं। बायोफिल्म कोटिंग, बायोफिल्म कोटिंग क्या होता है, एक स्टोरी है, मतलब क्या है कि microbially produce, microbially produce three dimensional structure that consist of water 80% microbes, मतलब एक माइक्रोब्स होता है वो क्या करता है, ग्रो करता है। मान लो ये है, मैंने माइक्रोब्स यहाँ छोड़ दिया तो इसको क्या करेगा, ये ग्रो करेगा पूरे पे, और उसको क्या करेगा, प्रोटेक्ट करने का काम करता है। वो क्या है, बायोफिल्म कोटिंग होती है। आप पढ़ लेना इसको। एंटी कोरोजन प्रोटेक्टिंग कोटिंग, <clears throat> इसमें क्या होता है, कोटिंग होती है। देखो, provide a robust level of protection against corrosion for component operating in highly corrosive environment, मतलब जहां बहुत ज्यादा पॉसिबिलिटी होती है कि यहां कोरोजन ज्यादा होगा, वहां हम क्या करते हैं, एंटी कोरोजन प्रोटेक्टिंग कोटिंग लगा देते हैं उसके ऊपर, ठीक है। आगे चलते हैं, पेंटिंग एंड ग्रीसिंग आप समझते होंगे। मान लो आपकी जो लोहे का गेट है बाहर <clears throat> सबके ब्लैक कलर का होता है, ब्लू कलर का होता है ना, तो उसमें क्या करते हैं, हम पेंट करते हैं बार बार। पेंट क्यों करते हैं, ताकि उसका क्या हो, कोरोजन नहीं हो, आपको पता है अच्छे से, ठीक है। बात करते हैं ग्रीसिंग। साइकिल चलाते हो, बाइक चलाते हो, उसमें क्या होता है, साइकिल और ग्रीस में क्या, उसमें क्या होता है, हम ग्रीस लगाते हैं चेन के अंदर, चेन स्प्रोकेट में। वो क्यों लगाते हैं, क्योंकि उसके अंदर रस्टिंग नहीं हो, इसलिए। आइए है यूज ऑफ कोरोजन इनहिबिटर और ड्राइंग एजेंट। बहुत बार हम क्या करते हैं, कुछ ऐसे एजेंट का भी यूज करते हैं जो क्या करते हैं, कोरोजन को रोक देते हैं, ठीक है। जैसे कि a substance that reduce the corrosion rate of a metal surface expose to the corrosive environment by its chemical activity, मतलब केमिकल एक्टिविटी के थ्रू क्या करता है, उसको रोक देता है, उसको हम बोलते हैं यूज ऑफ कोरोजन इनहिबिटर और डाइंग और ड्राइंग एजेंट। और आगे है periodic cleaning of metal surface, bar bar metal surface को हाथों से या किसी भी चीज से साफ करना क्या होता है, ये एक प्रकार से टाइप था उसका प्रिवेंशन का। तो कोरोजन हमने पढ़ लिया, ठीक है। कोरोजन में हमने क्या पढ़ा, उसके मतलब कोरोजन होता क्या है, डेफिनेशन क्या होती है, और कोरोजन के बाद डेफिनेशन के बाद फैक्टर्स कौन कौन से डिपेंड करते हैं, किस किस टाइप का होता है, और कौन कौन से एग्जाम्पल है, कॉपर, सिल्वर और स्टेच्यू ऑफ लिबर्टी बता दी मैंने आपको, कॉइन बता दी आपको, और लास्ट में आयरन भी बता दिया कि आयरन इस प्रकार से कोरोजन होता है। पूरी प्रोसेस आपको हमने समझा दी है। आई थिंक पूरा मैटर आपको समझ आ गया होगा। और लास्ट में हमने क्या पढ़ लिया, उसके प्रिवेंशन भी पढ़ लिया, ठीक है। तो ये जो आपकी क्लास थी कौन सी इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री की, वो कोरोजन के साथ क्या होगा, खत्म हो गया है। तो ये तो मतलब ये कंप्लीट चैप्टर आपका खत्म हो चुका है। इसके बाद हम नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे, जो आप देखना नहीं भूलें। Okay, thank you.